नमस्कार किसान भाईयो देसी पोल्ट्री फार्मिंग में आप सभी का स्वागत है आज हम देसी पोल्ट्री को लगने वाला ड्रिंकिंग वाटर इसके बारे में बाच्चित करेंगे देशी मुर्गियों के लिए जो पानी हम यूज कर रहे है इसके बारे में सबसे पहले आपको तीन बाते चेक करनी है इसमें पहली important बात आती है वह है उस पानी का pH दूसरा रहता है उसका TDS और तिसरी बात रहती है उस पानी का total bacterial count यह तीन रिपोर्ट अगर आप निकल के लेते है तो आपको यह रिपोर्ट पशुए दुख को दिखानी है और आपको समझ के लेना है कि आपका जो पानी देशी मुर्गियों को हम दे रहे है वह सही है या नही है और आपको देखना है कि क्या changes आपको इसमें करने है और किस तरह से आप एक अच्छा साप सुत्रा पानी अपनी देशी मुर्गियों को दे सकते है तो यह पहली बात करनी है दूसरी बात जो मतोपूर्ण रहती है तो आप जहां से पानी ले रहे तो वो source भी आपको देखना है कि किस कुए से पानी हम ले रहे या किसी bore well से पानी ले रहे तो वहां से पानी जो हम यूज कर रहे वह regular पानी है क्या ने तो बहुत बार हम देखते कि कुवा बंद पड़ा हुआ है और वहां का पानी हम हमारे poultry के लिए यूज कर रहे हम ऐसे bore well से पानी यूज कर रहे है जहां पर total dissolved solid जो है hardness बहुत सारा है पानी का तो यह गलतिया आप न करें जा जो पानी regular बाकी जग़े यूज हो रहा है तो उस तरह का पानी हमें यूज करना है और टेस्टिंग important है टेस्टिंग करने के बाद ही हम पता लगा सकते हैं कि यह पानी हमारी मूर्गियों को देने यूज है या नहीं है एक बार तय हो जाए कि हम जो पानी दे रहे है वह अच्छे quality का है तो उसके बाद बात आती है सेड़ के अंदर के management की हम देखते हैं कि पानी का जो काम है यह बहुत बार देशी मूर्गी पालन कर्रे की सानों द्वारा पीछे रखा जाता है इसके उपर अच्छे से ध्यान नहीं दिया जाता है तो हमें यह ध्यान रखना है कि पोल्ट्री में हमारे जितने drinker हमने लगाए हुए है बले ही वह बिच बिच में जो है periodically हम इसको बोलेंगे जैसे कि हपते में एक बार है हपते में दो बार है हपते में तीन बार है तो आपको जिस तरह time मिल रहा है उस तरह इसे पूरा साफ करना है साफ करते समय आप detergent का यूज कर सकते है और इसको अच्छे गरम पानी से दोने के बाद इसे दूप में सुखाना है और बाद में इसे और यूज करना है तो इस तरह आप साफ सफ़ाई रखते हैं तो काफी सारी जो बिमारिया हमारे देशी मुर्गी में आती है वह हम कम कर सकते हैं दूसरी बात यहां ध्यान रखनी है कि हम हमारे काम में व्यस्त होते हैं और बह इसे समय में बहुत बार यह होता है कि मुर्गियों की संक्या जादा होने के कारण वहाँ पर पानी न मिलने के कारण उनकी जो सहत है वह बिगडने के चांसेश रहते हैं और ऐसे समय में ही काफी सारी बिमारियां जो है हमारी मुर्गियों को आती है और दूसरा सबसे बड़ा effect जो पड़ता है कि फीड हम काफी अच्छा दे रहे लेकिन पानी टीक सा अवेलेबल नहीं हो रहा है तो वेट बढ़ने में भी दिक्कत आती है तो एक अच्छा साप सुतरा पानी और हमारे सेड के अंदर का management ये बाते दो अगर हम properly करते है तो हमारे देशी मूर्गियों को हम बीमारियों से भी दूर रख सकते है और उनका वेट भी जो है कम टाइम में अच्छा वेट गें जो है हम उनका ला सकते है तो ये बाते आप ध्यान रखिए और अपना देशी पॉलिट्री पार्विंग जो है वह profitable कीजे तो आज हम यहाँ पर रुकते है आप सभी का धन्यवाद